असलाम अलेकुम आज हम शामी कबाब बनाने जा रहे हैं इसको सब एच चीजे लगने वाली है यह मैंने पाउकलो गोश लिया है मैंने चोटी चोटी का दुखड़े करके लिए यह से और यह एक कब डाल ली थी चने की उसको मैं भीगा के रखी थी सुवा से और भी बना रह हुँ और एक चमज नमक है जीरा है एक गरम मसाला है और यह मिर्ची है मिर्ची कुटेली है और हल्दी पाउडर है और यह गरम मसाले है इलाइची है लोंग है और काली मिर्ची है और यह बड़ी इलाइची है और धना है एक आंडा लिव मैं लगाने के लिए यह वटर कच दाल लिए हो मैंने मैं इसमें पानी रगती हुआ गोश्ट डगती हूँ और चनी की दाल भी दालूँ गयास चालूँ क्यों मैंने यह सब चीजे दालूँगी मैं इसके अंदर थल्दी दालूँगी नमक दालें और जीरा गरम मसला बाद में दालेंगे कलाने के दालेंगे यह सब गिल्ला मसल गए मिल्ची आद्रक लसन थोड़ी सबी कोट में दालेंगे और यह भी दालें इसको पानी दालके थोड़ा इसको थोड़ा 15-10 मिनिट में पक जाएगा यह दो तिन सीटे में हो जाएगा यह खुपर बड़कपल लगाती हूं यह हो चुका है इसलिए मैंने छोटे-छोटे पीस रखे तिक यह जल्दी पक जाता है यह थंडा होने के बाद में मिक्सर में ग्रैंड करके लूँगी अंत जो पैसे दोले के शिए जुप हुए यह की आफि टिर्शह शोटे सीटे में मिक्सर में ग्रैंड करके लिए बारइक ऒचुका है उचे अच्छह से ओग अन्सान कि मलिए मैं निकालती हूं इसमें मैं निकल के लिएंगे मैं प्यास दालेंगे एक प्यास डियू मैंने बारिक चौप करके और एक गरम मसाला दालेंगे इसमें उपर से दा रहेंगे तो दीना थोड़ा सा है और कोत मीरे इसको एक टाम से करेंगे मिक्स मैं नमक इसमें डालेंगे में खुड़ाइचा का लगता है ने तो पेस्ट आता है अंडे में नमक दालेंगे और यह मैं भी छोटी छोटी इसके बना के लूंगी अब अब बटक की चूरे में इसके सब लगा के लूंगे एक बार फिर से डालेंगे इसमें अच्छे से लगा कि लेंगे इसको अच्छे से लगा कि लेंगे अच्छे हाद को जरा तेल लगा के साथ सब ऐसे बना के लेंगे अच्छे अंडे में डिप करेंगे इसे सब बना के लेंगे मैं फ्राइ कर रही हूं तेल गरम करने को रखते हूं और पर फ्राइपन में अच्छे कि अच्छे सब बना के लेंगे मैं फ्राइ कर रही हूं तेड़ हां गरम हो चुता है अच्छे सब एक फ्राइ कर के लेंगे मेरा च्छोटा प्राइपान नहीं इसके मैंने दो दो ही डाली हूं अच्छे से फ्राइ कर के लेंगे इसको गोल्डन कि इतना अच्छा कलर आया देतो ऐसे बना के लो बना ऐसे एड़ी रेसी पे अच्छी लगती है तो लाइक करो शेर करो सब्स्वाइक करो